लुट वाला दोस्तों देखिए सुट में आपको मैं बताने वाला हूं कि आपको वीजिम कैसे बनाना है और किस तरीके से आपको पर सब्सक्राइब करना है उसलिट करना है आपको मेल पर देना लेकिन जब हम लोग करते तो कैसे करेंगे पूरा वीडियो आप पूरा अंट देखिएगा कैसे वीजिम बनाना है कौन कोशी डेटेल कहाँ पर फिल करनी वह साथ चिश्टार पर पर प्रापर बता हुआ कैसे स करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं गर आप चाले पर नहीं है चैनल को सब्सक्राइब कर लिए बहुत ही कम कॉस्ट में वर्क आप सीख पाएंगे जैसे कि कहां पे आपको रेजिटेशन करना है क्या करते हैं कहां से आपको वेंडर मिलेंगे कहां से आपको कस्टमर कर पाएंगे कैसे कंटेर बुक करना है मतलब एक जितना भी उसका डॉकुमेंटेशन वर्क होता है सारी चीज़ हम लोगों ने इस कोर्स के अंदर कवर कियु हुए और जो कोर्स का प्राइस रहागा 2500 रुपे रख साध़ साथ बिढर सब्सक्राइब करना है पूरा विडियो आपको समझ आयोगा पूरा प्रैक्टिकल आपको समझ आयोगा कि किस तरीके साफ वीडियम बनाएं गे कौन से लिकार करेंगे और कैसे आप उसको ओन-लाइन जाके समिट करेंगे तो को देखिए हम लोग अ यह है हमारी वीजियम की वर्ड फाइल जो कि आप मेरी वेबसाइट से भी आप डाउन्लोड कर सकते हैं वेबसाइट का नाम आप उपर वीडियो में देख रहे होंगे तो देखे यह फॉर्मेट होता है यह हमें पूरा डेटेल इसके अंदर भरना होता है पहले मैं आपको एक एक करके पॉइंट से आपको समझा देता हूँ उसके बाद मैं भर के बताता हूँ तो यह जो है फॉर्मेट हमें पूरा भरना है यह होता है वीजियम वेरिफाइट ग्रॉस मास आप कंटेनर ठीक है महलब आपका जो कंटेनर है उसका पूरा वेट जो अंदर पैकेजिंग है और कंटेनर के साथ जो खाली कंटेनर का वेट है वो मिक्स करके जो वेट होता है उसे हम लोग बोलते है लिजिम बेट ठीक है तो सबसे पहला वाला जो रोह है यहां पे नेम ऑंपदा शेपर यहां पर आपको उसाइक्स को च्राइक्षक कर रहा है लिए जिए तरीके समय आपको यहां डालङो नाम डालने जो भी उसाइक्स-पोर्ट कऄ नाम च Secondly आप आपको शीपर रेजिस्टेशन लाइसेंस नंबर मलब आईसी नंबर ठीक है और शीपर नेम तो यह आपको इन्वोईस टैकिंग लिस्ट में भी मिल जाएंगे और शीपिंग विल में मिल जाएंगे तो मैं शीपिंग बिल भी ओपन कर लेता हूं यहां पर आप देखना है श लिए यहां मिलेघा यह आप देख रहे हैं यह आज इस जुलिखा हुआ यहां यह आपको इसself नंबर है या फिर उत्राइज सिग्नेटरी है उसका नाम यहां पर डाल देंगे तो मैं आपने नाम डाल देता हूं ठीक है ट्वंटिफॉर इंटू सेवन कॉंटेक्ट डिटेल जिससे वह आप से कॉंटेक्ट कर पाएं कि अगर कुछ इशू होता है तो कि शिपिंग लाइन वाले ठीक है यहां पर हो गया कंटेनर नंबर में कंटेनर का फोटो में निकाला हुआ है तो आप यह देख सकते हैं कंटेनर नंबर में एक चीज आपको समझे लेना है इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूं देखिए यह यह आपका TTNU340 मैं पहले पूरे डाल देता हूं यहां पर TTNU3403986 यह आप देखने हैं यह पूरा कंटेनर नंबर होता है 36 तक ठीक है 86 तक सब्सक्राइब तो हम यह आप यह दुबार असे इसको ओपन कर लेता हूं वह डिलेट हो गया है यह कंटेनर नंबर है यहां पर अपको यह देख रहे 34039863986 हम लोग इसमें और आट कर देता है पूरा कंटेनर नंबर है ठीक है कंटेनर साइज आपको यहां पर करना है 20 जीपी जेनल परपस ठीक है या फिर डीवी भी कर सकते हैं ड्राइग कंटेनर इसके बाद यहां पर यह क्या होता है कोड होता है ठीक है यह कोड होता है आपका अगर फ्लैट ट्रैक है तो आपको dot nt करना है हाईज हाईक्यूब है तो हईक्यूब करना है ये कंटेनर ये कोड होतो है ठीक है अगर ओपनटॉप ह तो टी करेंगे यह यहाप इसे टी間 करेंगे यह data ६ कर सकते हैं सप्छर्ण ने समय तो यहां पर यह में यहां पर डाल希望 तो इसका आपको जहां पर सीजय ने वेट कराया है आपके तो वहां का जो वेतर उसका नाम डालना कि कि उस धरमकार्ण अनाम क्या है यहां पर मैं आप भी डाल देता हूं जिससे हम लोग regular करते हैं और उसका registration number उसकी slip पे मिलेगा ठीक है अब registration number वो होना चाहिए जो धर्म काटे का registration number है ठीक है ना कि आपको slip number slip number आगे हम लोग को नीचे डालना है तो तो नेच्स्ट हमें यहां पर नम्बर है हम यहां पर डाल देंगे ठीक है वेरिफाइट ग्रॉस वेट में हो यहां पर डालना है अब वीजह डालना है आफ चार्वीत लग लॉत कि तो आपको का रख सब्सक्राबट्स वेट जैसे आपको शेपिंग मिल उसकी इहां पर ट् indirectly कंटेर डाल सकते हैं या अधि ट्हीर वेट आपको कहां से मिलेगा घ्रियार का का यह आप देख रहे हैं 52 bastante यह मुझाकई तो आपको केजेश वाले लेना पाइसासी थीक है तो मैं यहां पर 22 डाल देता हूं 22 सोरी यहां पर मेरे को डालना है 22 80 अब इन दोनों का जो टोटल करके आगा वो आपको यहां पर डाल देना है मैं इसको टोटल कर लेता हूं 10600 प्लस बाइस असी आपको यहां पर डाल देना के जिसमें ठीक है यहां पर यहां पर डाल देंगी यहां पर आपको जैसे में आपको बता है सिलिप नंबर जो आपने ध्रम काटे से वेट कर आया उसका सिलिप नंबर ना कि धरम काटे का रिस्टेशन नंबर यहां पर आपको सिलिप नंबर डालना है ठीक है टाइप नॉर्मल रिफर हजार डस या फिर अधर ठीक है तो यहां पर हमें डालना है नॉर्मल कंटेनर है हमारा तो यहां पर नॉर्मल डाल लेंगे अगर हैज इस व्रास हता, तो यहां पे हम has detail यहां पर fill करते हैं, ठीक है, जैसे un number जो भी इसका un number हता, 12 होता है, तो class, जो भी इसकी class है, आपको यहां पेस तरह के से डाल देंगे, ठीक है, normal है, तो तो सिर्फ आपको यहां पे यहां पर आपको बस क्लारीफाइओ करना कि है और नॉर्मल है फिकर अगर नॉर्मल है तो यहाँ पर नॉर्मल और यहां पर आप है इसको और ने करते हुए अब यह आपको जो वीज गन है वह बन कर लेना है इसको और sign stamp करके आपको scan copy बना लेनी है ठीक है इसके बाद हम लोग इसको submit भी करेंगे submit मैं आपको बताता हूं कैसे करना है मैं पहले odex login कर लेता हूं तो यहां मैंने जो odex है वो login कर लिया है यहां पर आप हमें करना है वीजम समेट तो सबसे पहले तो आपको यहां पर देखने कि आपका कौन से सी पोर्ट से आपका container जो है लोड हो रहा है तो यहां मैं इसको नवाश शिवा या फिर मुंद्रा में से दोन में से कुछ भी कर लेता हूं तरह मुंद्रा बीकर सकते ठीक है वैसल वह आप इसको एग्णोर कर दीजे और जिस भी बुकिंग के लिए आप डाल रहे तो यहां पर उस बुकिंग का नमबर आपको डाल देना है और यहां पर थर्ट पर्टी सेलेक्ट करेंगे और यहां पर एक्सपोर्टर का नाम जो कि आपने वीजम मे यहां पर डाला हुआ है यह वाला ठीक है तो मैं इसको यहां पर कॉपी कर लेते हैं यहां पर आपको आइसी नंबर डालना है जो कि हमने यहां पर मेंशन किया हुआ है ठीक है यहां पर आपको ऑथराइस परसन का नाम जो कि हमने डालाता हूं वहां पर वीजियम में यहां पर डॉकुमेंट्स एक्जेकुटिव्स यहां पर जो भी है डेजिंग नेशन नहीं वह आपको डाल देना है ठीक है यहां पर नंबर पर यहां पर आपको नंबर डालना है जो कि हमने यहां पर मेंशन किया हुआ है यह वाला कि ठीक है अधिकक है कंटेन का साइज का है वह आपको यहां पर देख लेना है कंटेनर टाइप जन्रल परपर अगर आगो टाइप जनरल अगर हैज है तो अगर जैसी आप हैस पे क्लिक करेंगे तो आपके यह दो चीज आपके एक्स्टा हो जाएगे तो यहां पर आपको डिटेल करने पड़ेगी मैं पहले आपको नॉर्मल वाला बताता हूं फिर मैं आपको है वाला बताऊंगा तो यहां प के बाद टेर वेट आपको डालना है तो डाल सकते हैं अधरवाइस आप इसको खाली छोड़ सकते हैं यहां पर आपको वीजयम डालने नहीं ठीक है वीजयम वेट आपको यहां से मिलेगा यह वाला ठीक है यहां पर आपको इस पर पेस्ट कर देंगे यहां पर आपको एड्रस है मुंद्रा नवार्शिवा मलब जो भी आपका ड़्रस वह आप यहां पर डाल दीजेगा गुजरात ठीक है इसके बाद यहां पर वेट बिरिज नेम अगर आपके पास रेजिटेशन नमबर तो यहां रेजिटेशन नमबर डाल दीजेगा और यहां पर रेजिट वेट बिरिज नेम डाल दीजेगा अगर नहीं है तो आप यहां पर नाम डाल के छोड़ सकते हैं ठीक है वेट बिरिज शिलिप नंबर जो मैंने आपको बताया जो कि आप यहां पर मेंशन करेंगे यहां पर ठीक है वो slip number आपको यहां पर mention कर देना है यहां पर date and time जो कि हमने यहां पर डाला है ठीक है इस वाली column में वह हम यहां पर डाल देंगे और यह जो अभी scan copy हमने अगर इसको आपको बता है जो letterhead पर आपको print करनी है और फ्राइज letter by shipper और यहां पर वो file select कर लेनी है और यहां पर save पर क्लिक कर देना आपका जो है vgm submit हो जाएगा तो इसको आप track करना है कि आपका vgm submit हुआ या नहीं हुआ है तो आप यहां पर जाएंगे track request पर क्लिक कर कि अगर कुछ किया है तो आपको आपने कर दीए तो इस तरीक ऐसा आप इसको ट्रैक कर सकते तो वीडियो पसंद आगए तो वीडियो कंप कर दिएगा इसके लाब कोई लिए बैल अक्रेश के लिए ताकि हमारे नेनी वीडियो के आपको सबसे पहले मिल पाए तो इस तूड में इतना ही मिल से ने टॉपिक के साथ तब तक के लिए धन्यवाद